हूँ नितेश और आपका स्वागत है NK LifeScience channel पर। यहाँ पर डीएलएड झारखंड में एक एप्लीकेशन फॉर्म आया है जिसको आप भर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर जो एप्लीकेशन है इसको डिटेल में जानते हैं। और ये है किसका, प्राइमरी टीचर एजुकेशन कॉलेज आपका ये हजारीबाग में Gurwa, Gurwa हजारीबाग में पड़ता है। संत कोलम्बस कॉलेज से थोड़ा सा आगे आपको जाना पड़ेगा, उसके बाद ये मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए डीएलएड सेशन 2022 से 2024 के लिए जो है एप्लीकेशन मांगा गया है और सात सौ रुपये आपको एडमिशन के लिए जो फॉर्म भरेंगे उसमें लगेगा। और हाथों हाथ आपको महाविद्यालय में जमा करना है, ऑनलाइन भरने का कोई सुविधा नहीं है। ये जो मैं स्क्रीन पर आप पीडीएफ देख रहे हैं इसी में आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, प्रोस्पेक्टस आपको कॉलेज में मिल जाएगा, वहाँ से आप सात सौ में प्रोस्पेक्टस को ख़रीद सकते हैं, उसमें फॉर्म रहेगा, उसको भर के आप जमा कर सकते हैं वहीं पर। तो यहाँ पर देखिए इसके बारे में डिटेल जानकारी देखते हैं। यहाँ पर कॉलेज के बारे में बताया गया है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका जो है सो एज अट्ठारह साल का हो जाना चाहिए और ट्वेल्थ पास होना चाहिए, तभी आपका जो है सो यहाँ पर नामांकन हो पाएगा। उसके अलावा यहाँ पर कॉलेज के बारे में डिस्क्रिप्शन बताया गया है जो कि आप पढ़ सकते हैं। ये पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उसको देखते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर बिल्डिंग भी अच्छा खासा है, इंफ्रास्ट्रक्चर, एक माइनॉरिटी कॉलेज है तो इसको फंडिंग भी मिलता है, अच्छा खासा डेवलपमेंट है। यहाँ पर देखिए ये एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको जो कि है इसी को आपको भर के वहाँ पर जमा करना है। तो इसको आप अपने तरीके से भर सकते हैं, इजी है भरना, कहीं पर दिक्कत होता है तो वहीं पर आप टीचर से पूछ सकते हैं। जब आप जाएंगे कॉलेज तो वहीं पर फॉर्म भी मिल जाएगा, वहीं पर आप जो इसको भर के जमा भी कर पाएंगे। यहाँ पर आपको क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाना है वो यहाँ पर देख लीजिए। मैट्रिक्स का जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो आपको सब ले जाना है, रजिस्ट्रेशन स्लिप ले जाना है, मार्कशीट ले जाना है, एडमिट कार्ड जो भी है टेंथ का वो सब ले जाना है। उसके बाद ट्वेल्थ का जो भी डॉक्यूमेंट्स है, रजिस्ट्रेशन स्लिप है, एडमिट कार्ड है, मार्कशीट है, सब कुछ जो है सो यहाँ पर फाइनल सर्टिफिकेट सब यहाँ पर आपको ले जाना है। उसके बाद यदि आपने ग्रेजुएशन किया है तो आपको ग्रेजुएशन का मार्कशीट लगेगा। यदि आपने पीजी किया है तो आपको पीजी का मार्कशीट लगेगा। और यदि आ, आप किसी दूसरे यूनिवर्सिटी से हैं, जैक, यदि आप जैक बोर्ड से नहीं हैं, यदि आपने ट्वेल्थ जैक बोर्ड से नहीं किया है तो आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी लगेगा। लेकिन आप जैक बोर्ड से ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट हैं तो आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं लगेगा। यदि आपके पास माइग्रेशन सर्टिफिकेट है तो उसको जमा करना पड़ेगा, ठीक है। ट्वेल्थ में जब भी आप जैक बोर्ड से पास आउट होते हैं, मार्कशीट के साथ आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट मिल जाता है, उसको आपको जमा करना पड़ेगा। उसके अलावा ऑनलाइन आपका जातीय लगेगा, जाति और आवासीय सर्टिफिकेट लगेगा, आधार कार्ड आपको लगेगा। उसके बाद जो है यहाँ पर आप विकलांग हैं तो उसका प्रमाण पत्र लगेगा। आप खेल कूद में भाग लेते हैं नेशनल स्टेट लेवल में, नेशनल लेवल पर, तो उसका प्रमाण पत्र देना होगा आपको। और एनसीसी वगैरह में यदि आप हैं तो उसका भी आपको प्रमाण पत्र यहाँ पर शामिल करना पड़ेगा। तो यही पूरा डिटेल डॉक्यूमेंट्स है। कहीं और डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। तो इस फॉर्म कर को भर के जमा कर देना है। और यहाँ पर जो डिटेल है मेन चीज़ उस पर हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए आवेदन कब से कब है, तो आवेदन जो एप्लीकेशन फॉर्म है इक्कीस तीन दो हज़ार बाईस से ही ओपन हो गया है और दस मई दो हज़ार बाईस तक चलेगा। ठीक है, तो अभी करीबन टाइम है, पंद्रह दिनों का टाइम है। आप इसको यहाँ पर जा कर के एडमिशन बिल्कुल ले सकते हैं। यहाँ पर एडमिशन आवेदन प्रोस्पेक्टस आपको ख़रीदना पड़ेगा, सात सौ रुपये लगेगा, उसी में फॉर्म रहेगा। जैसे इसमें फॉर्म है और कॉलेज का डिटेल है, उसी तरह फॉर्म भी रहेगा और कॉलेज का डिटेल भी रहेगा। आप इसको स-, आपको सात सौ में ख़रीदना पड़ेगा। जो भी यहाँ पर मैंने डॉक्यूमेंट्स बताया सबको ले जाना है, अटैच करके वहाँ पर आपको जमा कर देना है। तो आपका एक ही दिन में जो है सो नामांकन हो जाएगा। तो ये डिटेल है आपका नामांकन के लिए। यहाँ पर बाकी फी स्ट्रक्चर भी देख लेते हैं। फी स्ट्रक्चर क्या है, यहाँ पर देखिए फर्स्ट ईयर का, फर्स्ट ईयर का जो है सो फी है, यहाँ पर फी इकसठ हज़ार टोटल दिया हुआ है, इकसठ हज़ार। उसके बाद सेकेंड ईयर का फ़ी टोटल दिया हुआ है पचास हज़ार, मतलब आपको करीबन एक लाख दस हज़ार तक का फ़ी लगेगा। आपको ये स्कॉलरशिप के थ्रू जो है सो रिटर्न मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर जो टोटल नॉन रिफंडेबल फ़ी है वो सोलह हज़ार है, मतलब शायद ये स्कॉलरशिप के थ्रू आपको नहीं मिलेगा। आप इसको फ़ी पेमेंट जो है सो इंस्टॉलमेंट में भी कर सकते हैं। यहाँ पर इंस्टॉलमेंट कितना कितना आपको देना है उसका यहाँ पर जानकारी है, बाकी डिटेल आप वहाँ पर कॉलेज में जा कर के ले सकते हैं। तो यही जानकारी आप सभी लोगों के साथ शेयर करना था। यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो आप जा कर के यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। एक बहुत बढ़िया कॉलेज है, माइनॉरिटी कॉलेज है, तो यहाँ पर पढ़ाई आपको अच्छा होगा, ट्रेनिंग भी बहुत बढ़िया मिलने वाला है। और यदि आप S T S C O B C category के स्टूडेंट हैं तो आपको ये स्कॉलरशिप ऑलमोस्ट स्कॉलरशिप के थ्रू सारा का सारा पैसा रिटर्न हो जाएगा। तो पैसा का टेंशन नहीं लेना है, कॉलेज भी बढ़िया है, आप अपना कोर्स कंप्लीट करने पर ध्यान दें। और इसी के साथ वीडियो को ख़त्म करना चाहूँगा। डीएलएड से रिलेटेड कोई भी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, signing off.